भारत में बहुत सारे फेस्टिवल्स आते हैं जिनके मज़े हर भारतीय अपने फैमिली के साथ एक क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाहता है। दोस्तों, हमारे इंडिया में कुल 36 ऐसे फेस्टिवल हैं जो हर भारतीय घर में खुशियाँ लाता है और उन 36 त्योहारों में से एक है dussehra फेस्टिवल, जो हर साल अक्टूबर के महीने में आता है और ये लगभग 10 दिन तक का होता है। हमारे भारत में dussehra सबसे ज़्यादा धूमधाम से पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है, लेकिन बंगाल में dussehra की तैयारी बहुत पहले से ही धूमधाम से शुरू हो जाती है। पुराने पंडित का ये मानना है कि देवी दुर्गा, भगवान शिवा, विष्णु, ब्रह्मा ने मिलकर अपनी ताकतों से देवी दुर्गा को जन्म दिया था, जिससे वो महिषासुर को मार सके, क्योंकि महिषासुर को कोई इंसान या कोई भगवान नहीं मार सकता था। इसके साथ ही साथ देवी दुर्गा को भगवान गणपति और कार्तिकेय हैं जिनको देवी दुर्गा ने जन्म दिया था। मेन दुर्गा पूजा पंचमी से स्टार्ट हो जाती है और kolkata के सबसे फेमस kumartuli नाम के जगह पर देवी दुर्गा के स्कल्पचर्स बनाए जाते हैं। और इसके साथ ही साथ कुमोई टुले नाम के जगह पर ना ही केवल भारत बल्कि अलग अलग देशों में देवी की मूर्तियां इंपोर्ट होती हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि बंगाल में दुर्ग उत्सव इतना फेमस क्यों है? इसका जवाब है दोस्तों कि बंगाल के लोगों का ये मानना है कि जिस प्रकार लड़की अपने विवाह के बाद अपने मायके आती है, उसी प्रकार देवी दुर्गा इन 9 दिनों के लिए अपने मायके आती है और उन्हें खुश करने के लिए हर तरीके का प्रयास किया जाता है। यही कारण है कि बंगाल में नवरात्रि इतना ज़्यादा महत्व है। दोस्तों, नवरात्रि का ये मतलब होता है कि 9 रात, और इन 9 दिनों में देवी दुर्गा को हर रोज़ नए नए तरीके से प्रसन्न किया जाता है। और जब ये 9 दिन खत्म हो जाते हैं तब आखिरी 10वें दिन को हम विजयदशमी कहते हैं। इसी 10वें दिन ये त्यौहार बुराई और अच्छाई की जीत को दर्शाता है। उसी दिन देवी दुर्गा ने राक्षस महिषासुर को मारा था। दुर्गा पूजा के समय रावण का भी दहन किया जाता है, जिससे सारी बुरी ताकतों का अंत हो जाता है। दोस्तों, नवरात्रि और दुर्गा पूजा खत्म होने के बाद एक शुभ समय माना जाता है, जिससे लोग अगर कोई बिजनेस या न्यू एक्टिविटीज़ करें तो उनके साथ माँ दुर्गा की ब्लेसिंग्स हमेशा साथ में रहती है।